Hi everyone, welcome back to my another video. और आज इस वीडियो में हम पीएच टेस्ट करने वाले हैं Cinthol original deodorant and complexion soap का, जिसको मैंने रिसेंटली परचेज़ किया था स्मार्ट बाज़ार में जा करके। और अगर आपने इसकी रिव्यू वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी तो आप मेरे चैनल में जाके उस वीडियो को देख सकते हो। उस वीडियो में मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है इस सोप से रिलेटेड छोटी बड़ी इन्फॉर्मेशन को। तो फिलहाल शुरू करते हैं अपने इस पीएच टेस्ट को। कर लिया है अनरैप हमने अपने सोप को, तो अंदर से हमारा सोप कुछ इस प्रकार का देखने को मिलता है। और अब लगाना शुरू करते हैं इस सोप में पानी, ताकि हमारा पीएच पेपर अच्छी तरीके से इस सोप के साथ रिएक्ट करके बता पाए इस सोप की एग्जैक्ट पीएच वैल्यू को। तो अब मैं लगाना शुरू कर रहा हूँ सोप में पानी। तो लगा लिया है मैंने पानी और अब टच करवाते हैं अपने इस पीएच पेपर को और देखते हैं कि कैसा क्या रिजल्ट आता है। तो हमारे पीएच पेपर की कंडीशन कुछ इस प्रकार की हो चुकी है और अब करते हैं इसको मेज़र पीएच स्केल के ऊपर। तो इस सोप की एग्जैक्ट पीएच वैल्यू आती है 7 से 8 के बीच में। तो जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा होगा कि इस सोप की एग्जैक्ट पीएच वैल्यू आती है 7 से 8 के बीच में, जो एक average pH level of soap consider की जाती है। एवरेज pH level से मतलब ये है कि मार्केट में कई सोप्स अवेलेबल है जिन सोप्स के pH level इस सोप के अराउंड आते हैं, तो ऐसे सोप्स को average pH level of soap consider किया जाता है। और अगर आपको कोई अच्छे पीएच वाला सोप लेना है जिसका pH level 4 से 5 के बीच में आए तो वो काफ़ी कॉस्टली पड़ जाते हैं। बट इसका ये मतलब नहीं है कि ये सोप्स बेकार होते हैं, ये सोप्स भी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। बस इन सोप्स के साथ कुछ लिमिटेशंस आती है, जैसे कि आप इन सोप्स को अपने फेस पे डेली इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप डेली इस्तेमाल करोगे तो आपको ड्राइनेस, एक्ने, पिंपल जैसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। बट इसका एक यही सॉल्यूशन है कि ऐसे सोप्स को आप अपनी बॉडी में इस्तेमाल करिएगा, फेस में आप कुछ और इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि बॉडी की स्किन जो होती है थोड़ी हार्ड हो जाती है एज़ कम्पेयर टू फेस की स्किन से, तो फेस की स्किन जल्दी रिएक्ट कर जाती है ऐसे प्रोडक्ट के साथ। और अगर आपको फेस में कोई चीज़ लगानी है तो वो फेस वॉश रहनी चाहिए। और अगर आपको यही है कि आपको सोप इस्तेमाल करना है अपने फेस पे, तो कोई अच्छे पीएच वाला सोप इस्तेमाल करिएगा। तो आशा है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।